Welcome back दोस्तों, आज हम एक्सप्लेन करेंगे 2012 की एक फिल्म जिसका नाम है Blue Lagoon The Awakening. ये फिल्म Blue Lagoon फिल्म का तीसरा पार्ट है। फिल्म में दिखाया गया है कि कैसे हाई स्कूल के दो स्टूडेंट्स एमा और डीन स्कूल ट्रिप पे ट्रिनिडाड जाते हैं और वहाँ अपने ग्रुप से अलग हो जाते हैं और एक टापू पे फंस जाते हैं। क्योंकि वो दोनों वहाँ अकेले होते हैं, इसलिए उन्हें मिलकर काम करना पड़ता है जीने के लिए। फिल्म की शुरुआत होती है एमा और डीन से। एमा एक बहुत अच्छी और फेमस स्टूडेंट है, जिसके कारण उस पे बहुत सारे लड़के मरते हैं। दूसरी तरफ डीन एक बहुत आलसी लड़का है जो एमा को प्रॉम क्वीन बुलाता है, पर एमा उसे हमेशा अनदेखा कर देती है। एक दिन की बात है, एमा सुबह जल्दी उठती है और अपने स्कूल के लिए तैयार होती है। फिर अपने रूटीन कैलेंडर को देखती है कि उसे आज क्या-क्या करना है। और दूसरी तरफ डीन अपने बिस्तर से निकलता है और सीधे बाथरूम में जाता है और फिर तुरंत वीडियो गेम खेलने बैठ जाता है। पर तभी उसके पिता जैक उसे याद दिलाते हैं कि वो स्कूल के लिए लेट हो जाएगा। उसके बाद एमा और उसकी छोटी बहन स्टेसी को उनकी माँ बारबरा स्कूल छोड़ने आती है और जब एमा कार से जाती है तो उसकी छोटी बहन गुस्से से बोलती है कि सब एमा को ही पसंद करते हैं और ये बोल के चली जाती है। उसके बाद एमा अपने बेस्ट फ्रेंड से मिलती है जिसका नाम लिजी है और जब वो बातें कर रही होती है तभी स्टीफन सुलेवा जो एक क्वार्टर बैक प्लेयर है एमा को टोक देता है और ये देखकर लिजी एमा को चिढ़ाने लगती है। उसी दिन क्लास में मिस्टर क्रिश्चियनसन जो उनके टीचर है बताते हैं कि बस अगली सुबह सात बजे निकलेगी ट्रिनिडाड सेंचुरी के ट्रिप के लिए। पर मिस्टर क्रिश्चियनसन और बता ही रहे होते हैं कि एमा क्लास में लेट आती है और डीन भी उसके पीछे से क्लास में आता है और एमा से टकरा जाता है और उसे प्रॉम क्वीन बुलाता है। जब मिस्टर क्रिश्चियनसन ट्रिप के बारे में और जानकारी दे रहे हैं तभी लिजी एमा से बोलती है कि डीन भी ट्रिप पे जा रहा है अपने पिता के पैसों की वजह से और फिर लिजी डीन को देखकर मुंह बनाती है। फिर मिस्टर क्रिश्चियनसन बताते हैं कि ट्रिप के अंतिम तीन दिनों में वो टापू की कल्चर के बारे में जानेंगे और ये सुनकर सब उत्साहित हो जाते हैं। लंच के समय लिजी अपने दोस्तों को एमा और स्टीफन के बीच सुबह जो हुआ वो बताती है और लिजी एमा से बोलती है कि इन दो हफ्तों के ट्रिप में एमा को स्टीफन के करीब जाना चाहिए, पर एमा लिजी से बोलती है कि उन्हें ट्रिप पे ध्यान देना चाहिए। जब लिजी ट्रिप के बारे में बातें कर रही है तभी एमा की नजर अचानक डीन पे पड़ती है और वो अपने चाकू से सेब काट रहा है और ये देख के लिजी चिढ़ रही है। तभी उनकी एक दोस्त जिसका नाम हेलेन है वो बोलती है कि डीन और वो साथ पढ़ते थे और बोलती है कि डीन अच्छा इंसान है, पर लिजी इस बात को नहीं मानती है, पर उनकी एक दोस्त जूड इस बात को सही मानती है। थोड़ी देर बाद मिस कोलियर जो एक टीचर है, वो डीन के पास आती है और उससे उसका चाकू ले लेती है, पर डीन को कोई फर्क नहीं पड़ता। फिर मिस कोलियर डीन को प्रिंसिपल के ऑफिस में ले जाती है स्कूल के नियम को ना मानने के लिए। लिजी अपने दोस्तों से बोलती है कि एमा को डीन जैसे लड़कों के साथ नहीं रहना चाहिए जब एक फेमस क्वार्टरबैक एमा को पसंद करता है। अगले दिन सुबह एमा तैयार होती है ट्रिप के लिए और अपने माँ बारबरा और पिता फिल को थैंक यू बोलती है उसे ट्रिप पे जाने देने के लिए। दूसरी तरफ डीन के पिता जैक उसे याद दिलाते हैं कि उन्होंने कितनी मेहनत की डीन को ट्रिप पे जगह दिलाने के लिए, उसके स्कूल के नियम को तोड़ने के बाद भी। उसके बाद स्कूल में मिस्टर क्रिश्चियन सैन सबको बस में चढ़ने के लिए बोलते हैं। बारबरा एमा से अपना ध्यान रखने को बोलती है और डीन के पिता भी उसे यही बात बोलते हैं। बस पे चढ़ते वक्त स्टीफन एमा से पूछता है कि वो कैसी है। जब स्टीफन चला जाता है तो लिजी एमा को फिर से चिढ़ाती है, पर एमा उस पर ध्यान नहीं देती है। कुछ घंटे बाद सब स्टूडेंट्स ट्रिनिडाड पहुंच जाते हैं। मिस कोलियर सबसे बोलती है कि वो सब कुछ घंटे मजे कर सकते हैं, पर डिनर से पहले सबको आ जाना है और बोला कि अगले दिन से प्रोग्राम शुरू करेंगे। कुछ देर बाद एमा और उसके सभी दोस्त पूल पे जाते हैं, जहां एमा स्टीफन से मिलती है। एमा पूल में मस्ती कर रही है, पर तभी वो देखती है कि बालकनी से डीन उसे देख रहा है और तभी अचानक स्टीफन एमा को कमर से पकड़ता है और डीन जैसे ही ये देखता है वो वहां से चला जाता है। अगले दिन सुबह स्टूडेंट्स ट्रिनिडाड के बच्चों के लिए स्कूल बनाने लगते हैं और तभी डीन कलाबाजी करने लगता है और स्टीफन ये देख के चिढ़ जाता है और एमा से कहता है कि डीन ट्रिप को बिगाड़ देगा। उसी शाम जूड अपनी दोस्तों को बताती है कि स्टीफन ने उन्हें पार्टी पे बुलाया है लोकल बोट में। एमा ये सुन के तुरंत अपने पेरेंट्स का कॉल काट देती है, ये झूठ बोल के कि उसे मिस कोलियर बुला रही है। एमा नहीं जाना चाहती है, पर उसके दोस्त उसे मना लेते हैं साथ चलने के लिए। उसके बाद वो लड़कियां पार्टी के लिए बोट पे चली आती हैं। थोड़ी देर बाद एमा हेलन को पार्टी में ढूंढने लगती है, पर वो देखती है कि स्टीफन किसी और लड़की को किस कर रहा है। ये देख के एमा उदास हो जाती है और वहां से चली जाती है। जब एमा डीन के बगल से गुजरती है, डीन ने उसे पूछा कि क्या वो और स्टीफन एक दूसरे को पसंद करते हैं। एमा परेशान है और उसने डीन से बोला कि उसे इन सब से कोई मतलब नहीं होना चाहिए। अचानक वहाँ पुलिस आ जाती है और सबसे बोट से निकलने को बोलती है। उसी वक्त अचानक एमा पानी में गिर जाती है, पर उसे किसी ने नहीं देखा, केवल डीन को छोड़ के। एमा मदद के लिए चिल्लाने लगी, तभी डीन तुरंत पानी में कूद गया और फिर वो दोनों एक छोटे बोट की तरफ तैरने लगे। दोनों छोटे से बोट पे बैठ जाते हैं और डीन उसकी रस्सी को काट देता है जो पार्टी बोट से जुड़ी हुई है, क्योंकि वो और दिक्कत में नहीं फंसना चाहता है। एमा पार्टी बोट पे वापस जाना चाहती है, पर डीन बोलता है कि वो बाद में पार्टी बोट का पीछा करेंगे। तभी एक भयंकर तूफान आता है और वो दोनों पार्टी बोट का पीछा करने की कोशिश करने लगते हैं, पर उन्होंने देखा कि उस छोटी सी बोट पे कोई मोटर नहीं है। तभी अचानक एक बड़ी सी लहर आई और उन दोनों ने जोर से बोट को पकड़ लिया। अगले दिन होटल में ट्रिप को कैंसिल कर दिया गया पिछले रात की पार्टी की वजह से। लिजी ने मिस कोलियर से बोला कि एमा होटल वापस नहीं आई है और उसे लगा कि एमा किसी और के साथ है। आगे लिजी ने बताया कि उसने एमा को आखिरी बार पार्टी बोट पे ही देखा था। दूसरी तरफ एमा और डीन लहरों की वजह से बोट के साथ कैरेबियन सागर में पहुंच गए हैं। डीन ने अपने फोन को देखा पर उसका फोन भीग चुका है। फिर डीन एमा को उसका फोन देने को कहता है, पर एमा के फोन में नेटवर्क नहीं आ रहा है। दूसरी तरफ होटल में मिस्टर क्रिश्चियनसन सबकी अटेंडेंस ले रहे हैं और उन्होंने देखा कि डीन वहां नहीं है। उधर सागर के बीच में फंसी हुई एमा डीन से बोल रही है कि उन्हें पार्टी बोट का पीछा करना चाहिए था, पर डीन इस बात से मना करता है, ये बताते हुए कि जिस बोट पे वो है उस बोट में एक ही पेडल है और इस बात पे वो लड़ने लगते हैं। अचानक लड़ते लड़ते एमा को एक टापू दिखता है और फिर डीन बोट को उस टापू की तरफ ले जाने लगता है। दूसरी तरफ पुलिस एमा के दोस्तों से पूछताछ कर रहे हैं। मिस कोलियर पुलिस से पूछती है कि क्या कोई भी रास्ता है उन दोनों बच्चों को बचाने का, तो पुलिस बोलता है कि उन दोनों को वापस लाना थोड़ा मुश्किल है और ये सुनकर लिजी घबरा जाती है। उधर बहुत कोशिश के बाद एमा और डीन टापू पे पहुंच जाते हैं। वहाँ पहुंच के एमा फिर से अपने फोन के नेटवर्क को देखती है, पर वहाँ भी कोई नेटवर्क नहीं मिलता है। फिर डीन को उस बोट पे एक बंदूक मिलती है और डीन उसे रख लेता है। उधर जैक को पता लगता है कि उसका बेटा गायब है और ये सुनकर वो तुरंत स्कूल जाता है और वहाँ बारबरा से मिलता है और उसी समय फिल भी वहाँ आ जाता है। वो सब घबराए हुए हैं और प्रिंसिपल से दोनों बच्चों के खोने के बारे में पूछने लगते हैं, पर प्रिंसिपल कोई जवाब नहीं दे पाता है और वो तीनों वहाँ से चले जाते हैं। दूसरी तरफ एमा और डीन टापू पे रहने के लिए जगह ढूंढ रहे हैं। जंगल के अंदर उन्हें एक नीला झरना मिलता है। डीन को ये बहुत सुंदर नजारा लगता है और वो एमा को उसकी एक तस्वीर लेने को कहता है, पर एमा उसे मना कर देती है। एमा डर रही है कि वो और खतरे में ना फंस जाए और अगर ऐसा हुआ तो वो अपने सपनों की यूनिवर्सिटी में नहीं जा पाएगी, पर डीन को उसका कारण अजीब लगता है। कुछ घंटे बाद वो दोनों टापू के किनारे पे आ जाते हैं, पर उन्हें वहाँ कोई नहीं मिलता है और ये देख के वो वापस जाने का सोचते हैं। चलते चलते डीन को एक गुफा मिलती है और वो एमा से फोन मांगता है रोशनी के लिए, पर जैसे ही वो अंदर देखता है वहाँ से ढेर सारे चमगादड़ उड़ते हुए बाहर आते हैं और जैसे ही दोनों चमगादड़ से डर के भागते हैं वो पास के झरने में गिर के भीग जाते हैं। उसके बाद वो दोनों किनारे पे जाते हैं और देखते हैं कि वहाँ उनकी बोट नहीं है। उन्हें बस वहाँ एक लाइफ जैकेट मिलता है, पर उन्हें घर जाना है और इसलिए वो दोनों पूरे टापू पे सामान ढूंढने लगते हैं।
जिससे वो बोट बना पाए, पर उन्हें कुछ नहीं मिलता है। थोड़ी देर बाद सूरज ढलने वाला होता है जब एमा और डीन आराम कर रहे हैं। एमा डीन को आग जलाने को बोलती है मदद के लिए, पर डीन अपने सामने ढलते सूरज के नजारे को देखने में खोया हुआ है। एमा डीन से पूछती है कि वो कहाँ खोया हुआ है, पर डीन बात को बदल देता है। अचानक एमा को याद आता है कि उसके बैग में कुछ खाना पड़ा हुआ है और जब एमा को खाना मिलता है तो वो डीन को थोड़ा खाने को देती है। दूसरी तरफ एमा और डीन के पेरेंट्स एयरपोर्ट पे ट्रिनिडैड की फ्लाइट का इंतजार कर रहे हैं ताकि वो अपने बच्चों को ढूंढ पाए। उधर टापू पे रात को एमा और डीन सागर के किनारे एक कैंप बनाते हैं। तभी एमा डीन से पूछती है कि वो उसे प्रॉम क्वीन क्यों बुलाता है और डीन बोलता है कि वो सबसे अच्छी लड़की है इस दुनिया में। अचानक एमा एक आवाज सुनती है पर डीन बोलता है कि कुछ नहीं होगा। एमा फिर अपने फोन को देखती है पर तब भी नेटवर्क नहीं आया है। फिर डीन देखता है कि एमा को ठंड लग रही है तो वो एमा को अपनी शर्ट देता है। एमा उससे बोलती है कि उनका परिवार उन्हें ढूंढ लेगा। कुछ देर बाद एमा को फिर से कोई आवाज सुनाई देती है। जब सुबह हुई तो डीन ने देखा कि एमा रेत पे एसओएस लिख रही है। डीन एमा से उसका फोन मांगता है पर फोन की बैटरी खत्म हो गई है। उसके बाद डीन तैरने चला जाता है और एमा उसे देख रही है। दूसरी तरफ होटल में मिस्टर क्रिश्चियनसन एमा और डीन के बारे में उनके पेरेंट्स को बता रहे हैं कि पुलिस उन्हें खोज रही है और पुलिस को वो बोट मिला है जिससे वो दोनों लापता हुए हैं। फिर जैक मिस्टर क्रिश्चियनसन को पैसे देता है बच्चों को जल्दी खोजने के लिए। उसके बाद मिस्टर क्रिश्चियनसन सबसे माफी मांगते हैं पर बारबरा बोलती है कि वो भी बच्चों को ढूंढने में मदद करना चाहती है। थोड़ी देर बाद एमा की छोटी बहन स्टेसी अपने पेरेंट्स से कॉल पे एमा के बारे में पूछती है तो फिल उसे उदास आवाज में बोलता है कि वो अभी तक एमा का पता नहीं लगा पाए हैं। उधर टापू पे एमा पास के नदी से पानी निकाल रही है और उसे फिर से अजीब आवाज सुनाई देती है तो वह घबरा जाती है और वहाँ से चली जाती है। फिर वो रेत पे एसओएस बना रही है और डीन लगातार एमा को देखे जा रहा है। थोड़ी देर बाद उन दोनों को जो भी उस टापू पे मिलता है वो ढूंढ के खाने लगते हैं। अच्छे से खाने के बाद वो एक छोटी सी झोपड़ी तैयार करते हैं। एमा देखती है कि डीन थक के झोपड़ी में सो रहा है और वो भी उसके पास जाकर सो जाती है। तभी अचानक डीन एमा की तरफ मुड़ जाता है और उसके कमर पे हाथ रख देता है, पर एमा को ये अच्छा लगता है और इसलिए वो कुछ नहीं करती है। अगले दिन जब एमा झरने में नहा रही होती है तब डीन उससे सनस्क्रीन मांगता है। एमा डीन से बैग में ढूंढने को बोलती है पर डीन ने बोला कि सनस्क्रीन बैग में नहीं है। ये सुन के एमा बोलती है कि उस टापू पे कोई और भी है। उधर होटल में बारबरा एमा को लेकर चिंता में है और न्यूज देख रही है एमा के बारे में और फिल तैयार हो रहा है स्टेसी के पास जाने के लिए, पर बारबरा अभी भी घबराई हुई है तो फिल बारबरा से बोलता है कि एमा मिल जाएगी और ये बोल के उसे जोर से गले लगा लेता है। अगले दिन जैक बारबरा के साथ हेलीकॉप्टर लेके एमा और डीन को ढूंढने निकल जाता है। उधर टापू पे एमा आग जलाने की कोशिश करते हुए डीन को बता रही है कि वो अपने परिवार को कितना याद कर रही है। तभी डीन को पास में किसी की खोपड़ी मिलती है। एमा उसे देख के बहुत डर जाती है और चिल्लाने लगती है और बहुत निराश हो जाती है। पर डीन उसे विश्वास दिलाता है कि अगर वो साथ रहेंगे तो वो घर जा पाएँगे और ये बोल के वो एमा को किस करने लगता है। रात हो गई है और उन दोनों के बीच माहौल बन गया। उसके बाद एमा अचानक अपने घर को याद करके रोने लगती है। फिर सुबह हुई और जब एमा उठी तो उसने देखा कि डीन वहाँ नहीं है। उसने डीन को पुकारा पर डीन उसे नहीं मिला। एमा बहुत घबरा जाती है और डीन को ढूँढने के लिए जंगल में चली जाती है और थोड़ी देर तक ढूँढने के बाद डीन उसे मिल जाता है। वो कल की खोपड़ी जैसी चीजों से बचने के लिए कुछ बना रहा है। एमा को समझ नहीं आ रहा है कि डीन क्या कर रहा है, तो वो डीन से पूछती है कि वो क्या कर रहा है, पर डीन गुस्से में बोलता है कि उसे एमा से कोई मदद नहीं चाहिए। ये सुन के एमा निराश हो जाती है और डीन से बताने को बोलती है कि उसे क्या हुआ है, पर अचानक एमा गिर जाती है और उसे घुटने पे चोट लग जाती है। डीन तुरंत उसकी चोट को ठीक करता है और एमा से बोलता है कि उन्हें कुछ नहीं होगा। फिर वो दोनों झरने में नहाने लगते हैं। उसके बाद डीन एमा को बताता है कि उसकी माँ एक कार एक्सीडेंट में मर गई। एमा उसकी बातों को अच्छे से सुन रही है और बोलती है कि उसमें डीन की कोई गलती नहीं थी। थोड़ी देर बाद बारिश होने लगती है और डीन उसमें मस्ती करने लगता है और एमा उसे देख के खुश हो रही है और दोनों बारिश में डांस करने लगते हैं। फिर डीन एमा को फूल देता है और वो दोनों किस करने लगते हैं। करीब एक महीने बाद न्यूज़ पे बताते हैं कि एमा और डीन की खोज खत्म कर दी गई है, पर एमा की दोस्त को अभी भी लग रहा है कि एमा और डीन वही है। बारबरा को भी वैसा ही लगता है और वो जैक के साथ हेलीकॉप्टर लेके अपनी बेटी एमा को ढूँढने चली जाती है और उन दोनों को अच्छे से ढूँढने के लिए सबको पर्ची बांट रहे हैं जिन पे एमा और डीन के बारे में जानकारी दी हुई है। ये सब कुछ कर लेने के बाद जैक बारबरा से कहता है कि उन्होंने सब करके देख लिया है, पर फिर भी एमा और डीन नहीं मिल रहे हैं। ये सुन के बारबरा उदास हो जाती है और घर चली जाती है। दूसरी तरफ डीन एमा को हरी रोशनी के बारे में बता रहा है, जिसके बारे में उसकी माँ ने उसे बताया था और बताता है कि वो रोशनी सूरज के डूबने के समय दिखती है, पर डीन ने उस रोशनी को कभी नहीं देखा है। हफ्ते बीत गए हैं और वो दोनों टापू के सुंदर वातावरण के मजे ले रहे हैं। वो सागर में गोते लगाते हैं और बहुत मजे करते हैं और ऐसे ही वो एक दूसरे के बहुत करीब आ गए हैं और वो एक दूसरे के साथ अच्छा समय बिता रहे हैं। उसके बाद एमा डीन से बोलती है कि डीन स्कूल में बहुत अलग है और कहती है कि एमा उसे पसंद करती है। ये सुन के डीन भी एमा से कहता है कि वो भी एमा को पसंद करता है और स्कूल में वो एमा को देखता रहता था। थोड़ी देर बाद एमा जंगल के बीच में सो जाती है और तभी अचानक उसे हेलीकॉप्टर की आवाज सुनाई देती है और उसे सुन के एमा उठ जाती है। डीन को भी वो आवाज सुनाई देती है और वो जल्दी से आग जलाने वाली चीज ढूंढने लगता है, पर उसे वो नहीं मिलती है। फिर एमा भी डीन के पास आती है। तब तक हेलीकॉप्टर बहुत दूर चला गया है। एमा फिर से आग जलाने वाली चीज ढूंढने लगती है, फिर भी उसे वो नहीं मिलती। तब एमा को लगता है कि उस टापू पे कोई और भी है जो उनकी चीजें चुरा रहा है। बहुत दिन बीत गए हैं पर उनको कोई बचाने नहीं आया है। दोनों झोपड़ी में बैठ के बात कर रहे हैं कि उन्हें जीने के लिए जंगल के और अंदर जाना चाहिए और तभी अचानक किसी जानवर के गुर्राने की आवाज आती है। तो डीन जंगल में जाता है उस जानवर को ढूंढने के लिए। एमा को डीन की चिंता होती है और वो भी उसके पीछे चली जाती है। डीन जैसे अपनी बाई तरफ देखता है तो वहाँ एक ब्लैक पैंथर होता है और डीन उसको देख के भागने लगता है, पर वो जमीन पे गिर जाता है। थोड़ी देर में एमा डीन के पास आ जाती है और देखती है कि डीन के पास एक खून से लथपथ चाकू है और पास में वो ब्लैक पैंथर मरा हुआ है। कुछ हफ्तों बाद सबने एमा और डीन के बिना ही अपनी जिंदगी की शुरुआत कर दी है। उधर एमा और डीन टापू पे जीना सीख गए हैं, वो शिकार करना भी सीख गए हैं और वो कभी-कभी झोपड़ी भी बनाते हैं। एक दिन एक पत्थर पे एमा निशान बना के गिनती है कि उन्हें कितने दिन हो गए हैं उस टापू पे। दोनों उस टापू पे साथ रहते रहते एक दूसरे से और ज्यादा प्यार करने लगे हैं। अगले दिन एमा बीमार हो जाती है और डीन उसे पूछता है कि क्या वो प्रेग्नेंट हो गई है, पर एमा इस बात से साफ मना कर देती है। एमा अच्छा महसूस करने के लिए डीन के साथ लेट जाती है, पर जब वो दोनों बात कर रहे होते हैं एमा की खोई हुई चीजें ऊपर से गिरने लगती है और जब वो दोनों ऊपर देखते हैं तो वहाँ एक बंदर होता है जो उनके ऊपर वो सामान फेंक रहा होता है। ये देख के एमा बंदूक उठाती है और घबरा के हवा में उसे चला देती है और ये देख के डीन गुस्से में आ जाता है क्योंकि वो वहाँ रहना चाहता है। उसके बाद वो दोनों लड़ने लगते हैं और एमा वहाँ से चली जाती है। थोड़ी देर बाद जब डीन मछली पकड़ रहा होता है तो एमा उससे माफी मांगती है और डीन मान जाता है। तभी अचानक एक हेलीकॉप्टर वहाँ से गुजरता है और उन दोनों को किनारे पे देख लेता है। उन दोनों को बचा लिया गया है और वो दोनों वापस आ गए हैं। एयरपोर्ट पे एमा और डीन के दोस्त और पेरेंट्स उन्हें देख के बहुत खुश होते हैं, पर एमा और डीन सबकी तरह खुश नहीं है। बाद में डीन एमा के घर आता है और वो बात करते हैं कि घर वापस आना कितना अजीब है। डीन एमा की तरफ झुकता है उसे किस करने के लिए, पर एमा दूर चली जाती है और डीन को कल के पार्टी पे बुलाती है। अगले दिन पार्टी पे एमा के पेरेंट्स कुछ शब्द बोलते हैं उनके बच्चों के वापस आने पे। फिर स्टेसी डीन से पूछती है कि वो सबके साथ क्यों नहीं है, तो डीन बोलता है कि वो उन सब की तरह नहीं है। फिर स्टेसी डीन से बोलती है कि एमा कितनी फेमस है और डीन को कोई जानता भी नहीं। डीन एमा को उसके साथ आने के लिए इशारा करता है, पर एमा उसे अनदेखा कर देती है और ये देख के डीन पार्टी से चला जाता है। सभी चीजें पहले की तरह हो गई है, एमा और फेमस हो गई है, पर डीन अभी भी अकेला है। जब भी एमा और डीन एक दूसरे के पास से गुजरते हैं तो वो बस एक दूसरे की तरफ देखते हैं और कुछ नहीं। कुछ दिन बाद एमा डीन को कॉल करती है, पर डीन कॉल नहीं उठाता है। उसके बाद एमा के रूम में स्टेसी एमा से बोलती है कि एमा को सब पसंद करते हैं पर उसे कोई पसंद नहीं करता है। पर अब स्टेसी को पता लग गया है वो एमा को बहुत याद करती है। फिर एमा स्टेसी से बोलती है कि वो बहुत अच्छी बहन है और फिर वो दोनों एक साथ पार्टी में जाने का सोचते हैं। अगले दिन सुबह डीन अपनी माँ के कब्र पे जाता है और बोलता है कि उसने वो हरी रोशनी देखी टापू पे। पार्टी के रात डीन टीवी देख रहा है और तभी उसके पिता जैक उसे पूछते हैं कि क्या डीन को जैकेट चाहिए। दूसरी तरफ लिजी एमा को एक सरप्राइज के पास ले जाती है जहां डीन वो जैकेट पहन के खड़ा है। जब एमा उसे देखती है तो वो पार्टी से बाहर डीन के पास जाती है और उसे किस कर लेती है। दोनों बहुत खुश है और बारिश में साथ डांस करने लगे। इसी के साथ ये फिल्म यही खत्म होती है। अगर आपको ये फिल्म पसंद आई हो तो इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड सर्कल में शेयर जरूर कीजिए। साथ ही इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। And finally thanks for watching.